कल के स्टॉक देने से पहले आज हम ये बात कर लेते हैं जो कल मैंने स्टॉक दिए थे आज के लिए, तो उनका क्या हुआ, क्या गेन किया, क्या हमने लूज़ किया, पहले उसकी बात करेंगे। और यह भी बताऊंगा मिनिमम आज आपने कम से कम क्वांटिटी भी ली हुई होगी। तो अब हम डेली क्या करेंगे, उसको काउंट करेंगे कितना लूज़ कर रहे हैं, कितना गेन कर रहे हैं, ताकि क्या है कि हमारा कैलकुलेशन वीकली बेस पे सही रहे। और आप ये पूरा वीडियो देखना, क्योंकि इसमें क्या है कि आज बहुत काम की चीज़ें भी बताऊंगा मैं। वैसे तो हर वीडियो में बता रहा हूँ, पर बहुत से क्या है कि जैसे ब्रिटानिया वगैरह हो गया, ऐसे स्टॉक में क्या उलझ जाते हैं फेक ब्रेकआउट के चक्कर में। और ये भी बताऊंगा कि आसानी से आप कैसे पता लगा सकते हैं कि फेक ब्रेकआउट का। वैसे मैंने पुराने वीडियो में आपको बताया हुआ है कि कैसे क्या पता लगा, आसानी से लाइव मार्केट में पता लग लगा सकते हैं हम कि फेक ब्रेकआउट क्या होता है। पहले हम बात कर लेते हैं कि हमने तीन स्टॉक कौन से दिए थे। पहला था भारती एयरटेल, पहला दिया था भारती एयरटेल, पहला दिया था भारती एयरटेल, दूसरा था अपोलो हॉस्पिटल और तीसरा था ब्रिटानिया, जो कि ब्रिटानिया ने कोई भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कुछ नहीं दिया है। वह कैसे, अभी आपकी स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट आएगा जिसमें आप वॉल्यूम, ये ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का है, आप क्लियरली इसमें देख सकते हैं कि इसमें ब्रिटानिया में वॉल्यूम था ही नहीं। जब इसने जब इसने ब्रेकआउट दिया ऊपर, बहुत सौ को लगा होगा कि ब्रेकआउट ऊपर भी गया, लेकिन यहाँ पे क्या ये एक अच्छी मतलब आपके लिए सेल अपॉर्चुनिटी थी। लेकिन ठीक है, वो अभी आप इतना अंदर डीप में मत घुसे जब तक आप ऊपरी लेवल पे या इंट्राडे में अच्छा गेन कमाने नहीं लग जाए, जब तक ऐसी चीज़ों को अवॉइड करें। सिर्फ आपको नॉर्मली चीज़ आनी चाहिए कि फेक ब्रेकआउट कैसे होता है। वॉल्यूम था ही नहीं, सिंपल सी चीज़ है। साढ़े ग्यारह बज गए थे, तीन साढ़े तीन लाख के समथिंग ही शेयर थे, तो सिंपल सी बात थी कि ये फेक ब्रेकआउट है, इसमें कोई भी कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो समझदार होगा उसने बिल्कुल सेल, जिसको पता होगा कि फेक ब्रेकआउट है, उसने एक सौ एक परसेंट सेल कॉल ली होगी, न कि बाई। दूसरी बात, भारती एयरटेल ने लगभग पैंतीस परसेंट पॉइंट दिए हैं। इसमें से ये मानता हूँ कि कोई पूरा मूवमेंट हम कैप्चर नहीं कर पाते, लेकिन बीस पॉइंट तो कैप्चर कम से कम किए होंगे। और अपोलो हॉस्पिटल ने लगभग इकतालीस पॉइंट दी है। इसमें से भी हम मान सकते हैं कि पूरा कोई भी नहीं करेगा, सिंपल सी चीज़ है कि बीस इसमें से भी हम ले सकते हैं आसानी से। और ज़्यादा नहीं तो दो तीन सौ क्वांटिटी भी अब मान लीजिए कि ऐसी, खैर ऐसी क्वांटिटी कोई भी आज आजकल तो कोई भी बाय या सेल नहीं करता है दो तीन सौ पर। मैं मैं कम से कम बता रहा हूँ तीन सौ क्वांटिटी भी हुई होगी तो आपको टोटल आज ही के रोज़ में एक्यूरेट चालीस पॉइंट मिले हैं मिले हैं जो कि एक लगभग बारह पंद्रह बारह हज़ार रुपये समथिंग बनता है।
बारह नहीं दस तो आपने लिए ही लिए होंगे मार्केट में। और मान लीजिए कि छूट भी गए तो कोई बात नहीं, मैं डेली ऐसे ही स्टॉक देता हूँ, कोई ये बहुत बहुत बड़ी बात नहीं है, ये तो ऐसा नॉर्मली चलेगा। और आप पूरा वीडियो नहीं भी देखोगे तो भले चाहे मैं डेली ऐसे बड़े वीडियो मतलब ऐसे स्टॉक दे दूँ, डेली आपको इतने अच्छे निकाल के कैसे भी दे दूँ, आप कभी नहीं कमाएंगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कब बाय करना, कब सेल करना, किस तरीके से, तो कोई मतलब भी नहीं है क्या। आपको डेली डेली दूंगा दस दस पंद्रह हज़ार, जो जिनको पता है वो आसानी से कमाएंगे, जिनको नहीं पता है वो बस ऐसे ही लूज़ ही करके जाएंगे। तो आप इस बात का ध्यान रखें। अब हमारे पास kal ke liye total 4 stock हैं। ब्रिटानिया एक उसी नैरो रेंज में ही चल रहा है, ये याद रखना, उसने ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कुछ नहीं दिया है। उस उसको अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं, क्या उसको अवॉइड कर सकते हैं। ब्रिटानिया आपको नहीं चाहिए तो आप उसको एक तरफ रख सकते हैं। अब kal ke liye सबसे पहला है गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट। ये गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट का है, इसको ये एक रहेगा हमारी watch list में। अब इसको बाई सेल कब करना है मैं बता देता हूँ आपको। गोदरेज को आपको बाई करना है पाँच सौ तिरासी के ऊपर जाए, प्लस वॉल्यूम का ज़रूर ध्यान रखना। जब तक आप वॉल्यूम को नहीं समझोगे तब तक आप कभी भी पैसा नहीं कमाओगे, चाहे कितने भी अच्छे स्टॉक डेली दे दिए जाए आपको। और सेल करना है पाँच सौ पैंसठ के नीचे, सिंपल सी चीज़ है। दूसरा स्टॉक है हमारा BPCL, इसको बाय कर, बाय करना है हमको 318 पे और सेल करना है 300 पर। ये दो स्टॉक हो गए। एक ब्रिटानिया जो कि आप अवॉइड भी कर सकते हैं अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो। और ऐसे आपको आठ दस, आठ दस हज़ार, बीस हज़ार रुपये डेली आपको कमाना है तो आप इसके साथ जुड़िए, चैनल के साथ अच्छे से जुड़िए। जिस रोज़ मेरे को लाइव स्ट्रीमिंग का ऑप्शन अनेबल हो गया है ना, उस रोज़ मैं क्या लाइव मैं खुद ट्रेड लूँगा, बोल तो सकता नहीं उसमें कि कब बाय करना, पर आप देख के ना आसानी से बाई सेल का कोई भी स्टॉक, क्योंकि मैं मात्र 2-3 स्टॉक इसलिए देता हूँ कि इससे ज़्यादा अगर मान लो दूँ भी आपको समझ, समझ ही नहीं आएगा तो आप एक ही स्टॉक में सारा प्रॉफिट उसमें बिठा दोगे, किसमें, स्टॉप लॉस वाले में। तो इससे अच्छा है नुकसान वाले स्टॉक में। तो इससे अच्छा है कि आप इस चीज़ को थोड़ा समझो। तो इससे अच्छा है कि आप कम से कम अभी इंट्राडे में जो ये हमारा आठ दस हज़ार पाँच हज़ार रुपये जो गेन कर रहे हैं इस पे फोकस करो, प्लस चैनल के साथ अच्छे से जुड़ो और दूसरों को भी साथ में जोड़ो, ताकि क्या है कि मैं जल्दी जल्दी लाइव आना चालू हो जाऊँ। एक बार लाइव आ गया ना वो भी बिल्कुल फ्री रहेगा, ऐसा भी नहीं कि आपके लिए या पेमेंट वगैरह ऐसा, जब इतना इधर से मिल रहा है तो उधर से क्या ले लूँगा क्या हो जाएगा। तो ये बात तो आप भूल ही जाओ कि कभी जीवन में हम पैसे लेके कुछ इस पर काम करेंगे। सिंपल सी चीज़ें आप देख के नहीं, या तो आप उंगली पकड़ के चल लो या फिर आप खुद एक रिसर्चर बहुत बड़े बन जाओ, साइंटिस्ट एक तरीके से, ऐसी सोच बना लो, एक एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए। वो पॉइंट जब आप क्लियर कर पाओगे जब आपके हाथ में डेली इनकम आएगी। डेली इनकम इतनी आसानी से स्टॉक मार्केट में आती नहीं है, जितने भी आते सारे गवा के जाते। आप इतने वीडियो देख लो मेरे, एक भी स्टॉक आप बता दो कि यार इसमें गलत गया, स्टॉप लॉस गया, कुछ भी गया हो, डंके की चोट पे दिए हैं, क्लियर स्टॉक दिए हैं। तो आप इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें और थोड़ा सहयोग दें चैनल को ग्रो करने में, क्योंकि ये बात मैं आपको ही बोल सकता हूँ। खैर अब तीसरा दो हो गए, तीसरा है हमारा ग्लेनमार्क। ग्लेनमार्क को हमको बाय करना है तीन सौ चौपन पे और तीन सौ पैंतालीस पे सेल करना है। ये तीन स्टॉक है, एक ब्रिटानिया आप देख सकते हैं, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको कब बाय करना कब सेल, वैसे उसको नेक्स्ट मंडे ट्यूसडे के रोज डाला था शायद वो वीडियो, तो उसमें देख लेना कब बाय सेल का है, उसमें कैसे क्या लेना है। फेक ब्रेकआउट का मैंने सारे वीडियो में हर बार बताया हुआ है, आसानी से वॉल्यूम आप चेक करना, दो मिनट में आपको पता चल जाएगा क्या है क्या नहीं। धन्यवाद।